हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं मोड्स ऑफ द एग्जीक्यूशन, आज जो भी हम किसी भी डिक्री को एग्जीक्यूट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे पहले कुछ पॉइंट्स रह गए थे powers of the executing court, तो हम उनको भी आज डिस्कस कर लेते हैं। एक क्वेश्चन है गाइज कि क्या जो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट है वो अपनी inherent power under section 151 of the cpc use कर सकती है उस डिक्री को चेक करने के लिए जो पास की गई थी बाय दी कोर्ट, ठीक है। तो इसका आंसर है बिल्कुल नो, ठीक है। पर इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखी हुई हैं, जैसे कि अगर वो कोर्ट के पास ज्यूरिसडिक्शन ही ना हो या फिर लिमिटेशन पीरियड एक्सपायर हो गया हो तो फिर क्या कर सकती है कोर्ट, यूज़ कर सकती है, पर उसको मतलब कि एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट रखना होगा, ठीक है, रीजंस भी लिखने होंगे। ऑब्जेक्ट क्या है इस सेक्शन का, जो एग्जीक्यूटिंग कोर्ट के पास पावर्स हैं उसका सिर्फ और सिर्फ यही ऑब्जेक्ट है, to avoid the multiplicity of the proceedings, और साथ के साथ चीप एंड इजी मेथड है, ताकि कि कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं रिगार्डिंग दी एग्जीक्यूशन डिस्चार्ज और सेटिस्फैक्शन, ठीक है, तो वो क्वेश्चंस का इजी से निपटारा हो सके। So let's start from the today's topic which is modes of the execution under section 51 of the CPC. So guys, section 60 से लेकर 66 की वीडियो जो है वो मैं अलग से बनाऊंगी क्योंकि वो थोड़ा सा लंबा टॉपिक है, और साथ के साथ आपको कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगी उस कंटेंट्स को याद रखने के लिए, ठीक है। So let's start. Section 51 क्या कहता है कि सबसे पहले तो है भाई ये जो सेक्शन है ना, ये सब्जेक्ट है to the conditions and limitations prescribed by the act, जो हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। अब क्या है, on the application made by the decree holder following methods या फिर following modes can be used for the execution of the decree. पर ये क्या है, order 21 रूल 21 में क्या लिखा हुआ है, अगर जो है एक डिक्री होल्डर ने एक पर्टिकुलर मोड को चूज कर लिया जो हम आगे डिस्कस करने जा रहे हैं, तो वो उसी पर ही रहेगा, कोई और मोड को वो चूज नहीं कर सकता। That means to say there is no simultaneously modes can be choosed, ठीक है। तो क्या है लिस्ट ऑफ द मोड्स, सबसे पहले देख लें हम कि by delivery of the property which is the specifically decreed. अगर आपके फेवर में कोई डिक्री पास हुई है और मेरे अगेंस्ट में कोई डिक्री पास हुई है तो मैं क्या करूंगी, आपको उस प्रॉपर्टी की जो पोजेशन है साथ के साथ उस प्रॉपर्टी को डिलीवर करूंगी आपको, ठीक है। तो हम देखते हैं order 21 रूल 35 है, आप इसको इन ब्रीफ भी लिख सकते हैं या फिर थोड़ा सा आप इसको एक्सप्लेन कर दें इन दी एग्जामिनेशन तो वो भी सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है वो, ठीक है। अगर जो है प्रॉपर्टी इमूवेबल, ठीक है, तो पोजेशन दी जाएगी उस प्रॉपर्टी की और साथ के साथ रिमूव किया जाएगा पर्सन्स फ्रॉम इट, ठीक है। अगर जो पर्सन्स हैं एक से ज़्यादा हैं तो क्या होगा, अफिक्स कर दिया जाएगा नोटिस और साथ ही साथ जो ट्रेडिशनल मेथड है ढोल नगाड़ों के साथ बताया जाएगा कि हाँ ये जो नोटिस है हमने चिपका दिया है, अब जो पर्सन्स यहाँ पे रह रहे हैं तो उनको खाली करना होगा ये घर, ठीक है। इफ बिल्डिंग और प्रॉपर्टी इज लॉक्ड, अगर जो है लॉक लगा हुआ है और जो पर्सन के पास चाबी है वो काफ़ी दूर रह रहा है, मतलब कि उसको आने के लिए भी टाइम लगेगा और साथ के साथ उसके एक्सपेंसेस भी लगेंगे, तो कोर्ट क्या है अपने ही ऑथराइज्ड बंदे से कहकर उस लॉक को तुड़वा भी सकता है, ठीक है। तो आगे जाकर हम देख रहे हैं कि bonds, if property is movable, debt या फिर बॉन्ड, ठीक है, ये बात करता है order 21 रूल 79, ठीक है, 79 रूल इसकी बात करता है। तो अगर जो प्रॉपर्टी है वो मूवेबल है या फिर डेट है या फिर बॉन्ड है तो उस इमूवेबल, तो उस इमूवेबल प्रॉपर्टी की तो हम उसकी पोजेशन जो है उसको डिलीवर करेंगे, ठीक है। If in possession of the other person तो हम उसे नोटिस करेंगे कि तुमने इसको डिलीवर करनी है प्रॉपर्टी। अगर कोई भी शेयर या बॉन्ड है कॉरपोरेशन के लिए तो फिर क्या होगा, पर्सन जिसको सोल्ड, अ, सेल किए गए थे, ठीक है, अ, जो बॉन्ड्स वगैरह शेयर किए, अ, सेल किए गए थे तो उनको नोटिस जाएगा कि आपने अब कोई भी इंटरेस्ट रिसीव नहीं करना इन पे और ना ही कोई डिविडेंड रिसीव करना। साथ के साथ नोटिस जाएगा उनके हेड को कि आप ट्रांसफ़र करें ये जो सारे बॉन्ड्स जो शेयर्स हैं in the corporation to the on the name of the decree holder, ठीक है गाइज। तो आगे हम डिस्कस करने जा रहे हैं और मोड्स, ठीक है, जो कि है arrest and detention in prison, ठीक है। हमने आपको पहले ही बता दिया था अटैचमेंट का जो मोड है उसके लिए हम एक सेपरेट सी वीडियो बनाएंगे, ठीक है। Arrest and detention in prison, if case falls under section 58 then arrest not more than period mentioned under section 88। अब under, uh, section eighty, fifty eight, sorry, 58, section 58 क्या है वो भी डील करता है अरेस्ट एंड डिटेंशन के साथ, जो कि हम आगे वाले स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे। अब पीरियड कितना मेंशन है अरेस्ट का, 3 मंथ्स का, ठीक है। तो section 55 से शुरू करते हैं, कुछ रूल्स हैं regarding the arrest and detention, तो हम उनको भी डिस्कस करने जा रहे हैं आज कि arrest and detention only at, सिर्फ और सिर्फ दिन में ही अरेस्ट होगी, रात को अरेस्ट नहीं होगी, ठीक है। अरेस्ट के बाद पर्सन को सिविल कोर्ट में लेकर जाया जाएगा, ठीक है, डिटे-, डिटेन कर लिया जाएगा उसे सिविल प्रिजन में। अगर जो सूटेबल अकोमोडेशन नहीं दी जा सकती उसको सिविल प्रिजन में, मतलब कि सिविल प्रिजन में कोई भी कारण विवश उसको नहीं रखा जाएगा, तो एक सेपरेट से अकोमोडेशन दी जाएगी as per the state government rules. ठीक है, तो प्रोवाइजो है कि कोई भी अरेस्ट जो है after sunset and before sunrise नहीं होगी इन दी ड्वेलिंग हाउस, ना ही तोड़ा जाएगा कोई भी door of the dwelling house unless conditions बताई गई हैं, अनलेस जो है बिलीफ हो उस पुलिस ऑफिसर्स को जिन जो कि अरेस्ट करने जा रहे हैं कि जो जजमेंट डेटर है वो हाउस में है और वो प्रिवेंट कर रहा है अपनी अरेस्ट को, उसको opportunity and reasonable sorry opportunity and reasonable time and reasonable opportunity दी जाएगी पर्दानशीन वुमेन को जो कि होंगी ड्वेलिंग हाउस में। पर्दानशीन वुमेन जनरली वो होती हैं जो कि जल्दी ही उनका जो कस्टम है अलाउ नहीं करता किसी भी गैर मर्द के सामने जाने के लिए। ठीक है, तो और आप इनके बारे गूगल पे सर्च कर सकते हैं। तो पॉइंट नंबर फोर जो है वो बात करता है release of the person by the police officer, जिसको अरेस्ट किया है अगर जो है मनी डिक्री है सिर्फ तो, और उसने पे कर दी हो अमाउंट ऑफ द डिक्री और अमाउंट ऑफ द अरेस्ट, ये दोनों को पे करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर वो जो है मनी डिक्री है। ठीक है, fifth point, if state government believes that arrest of the person result inconvenience और डेंजर टू द पब्लिक, तो उसकी अरेस्ट नहीं होगी। Opportunity of person to apply for the insolvency under the insolvency law. ठीक है, तो उसको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो क्यों नहीं पैसे भर रहा कोर्ट के, ठीक है, या फिर अरेस्ट के, तो वो अप्लाई कर सकता है कि हाँ मैं तो इंसॉल्वेंट बंदा हूँ भाई, तो उसको अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। ठीक है, तो order 21 rule 37 and 38 just for the additional knowledge के लिए है आपके, तो आप इनको एक एज अ जस्ट लुक दे सकते हैं वीडियो को पॉज करके। ठीक है, तो section 56 जो है वो बात करता है कि no arrest of the women when money decree, various other exceptions like जज, मैजिस्ट्रेट, एमपी या एमएलए एटसेट्रा, आपको पता ही होगा, इनको ऐसे जल्दी अरेस्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है, section 57 जो है वो बात करता है सबसिस्टेंस अलाउंस की, paid by the decree holder for the arrest of the judgment debtor in the court as per fix by the state government. ठीक है, फिक्स स्केल किया जाएगा और साथ के साथ देखा जाएगा उस पर्सन के स्टेटस को, उसकी देखा जाएगा कि क्या किस रैंक पे वो काम कर रहा है। ठीक है, रूल 39 जो है order 21 का वो भी सेम बात करता है। अब section 58 क्या है भाई, हमने जो पीछे डिस्कस किया था, कि थ्री मंथ्स का टाइम पीरियड होगा। अब हम उसी को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। section_58 है अरेस्ट एंड डिटेंशन। अगर जो है amount for which the decree has been passed is, कुछ रूल्स हैं, आपको इन रूल्स को अच्छी तरह से समझना होगा। तो अगर जो है अमाउंट, अ, डिक्री पास हुई है उसकी अमाउंट जो है दो हज़ार रुपये तक है तो फिर उसकी अरेस्ट नहीं होगी। अगर जो है दो हज़ार से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक है उसकी अमाउंट डिक्री जो पास हुई है उसके अगेंस्ट, तो छः हफ्तों की उसे अरेस्ट हो सकती है। और जो है अमाउंट पाँच हज़ार से ज़्यादा तो थ्री मंथ्स, ठीक है। तो आप इनको ऐसे भी लिख सकते हैं, सही मतलब आप अगर इसको ऐसे भी प्रेजेंट करोगे तो भी बिल्कुल सही होगा in your examination. Release of the judgment debtor if amount paid by the judgment debtor mentioned in the warrant, ठीक है। सेम बात भाई, बंदे ने जब अमाउंट पे कर ही दी वारंट पे जो लिखी है तो उसे रिलीज कर दिया जाएगा, ठीक है। और कौन कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जब उसे रिलीज कर दिया जाएगा? अगर डिक्री जो है फुली सेटिस्फाइड हो गई है, या फिर डिक्री होल्डर की रिक्वेस्ट पे उसे छोड़ दिया जाएगा। अगर जो है डिक्री होल्डर ने सबसिस्टेंस अलाउंस नहीं पे की, ठीक है, सबसिस्टेंस अलाउंस हमने देखा था कि डिक्री होल्डर पे करेगा कुछ सम, कुछ अमाउंट टू दी पर्सन, किसको, टू दी कोर्ट, किसके लिए, for the execution of the decree. किसी भी मोड को एक्सरसाइज करने के लिए वो क्या करेगा, एक अमाउंट पे करेगा, ठीक है। section_59 जो है वो बात करता है कि जजमेंट डेटर को रिलीज कर दिया जाएगा अगर वो बीमार हो या फिर सीरियस डिसीज हो गई हो, ठीक है, इन्फेक्शन हो गई हो उसे, ठीक है, subject to re-arrest not exceeding period mention under section_58 and that period is three month, ठीक है। तो प्रोवाइजो थी गाइस जो section_51 की रह गई थी, हम उसे भी कंटिन्यू करने जा रहे हैं कि opportunity to show cause given to him, किसको, जजमेंट डेटर को। इफ कोर्ट ऑब्जर्व दैट, कब देंगे, कब देंगे ये अपॉर्चुनिटी, अगर कोर्ट को लगे कि जजमेंट डेटर जो है विद दी ऑब्जेक्ट और डिले या ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करने के लिए कोर्ट की जुरिस्डिक्शन से बाहर जा रहा है, या फिर सेल कर रहा है अपनी प्रॉपर्टी को या फिर उस प्रॉपर्टी के कुछ पोर्शन को, ठीक है, या फिर कोर्ट को रीजन टू बिलीव हो कि हाँ इसके पास तो पहले से ही डिक्री को पे करने के लिए सोर्सेज थे, पर इसने जानबूझकर या फिर विलफुली रिफ्यूज या फिर नेग्लेक्ट टू पे करने के लिए उसने अपनी डिक्री को फुल्ली सेटिस्फाइड नहीं किया, ठीक है। एक्सप्लेनेशन जो है वो यही बताता है कि जो प्रॉपर्टी मेंशन की गई है एग्जम्प्टेड है, ठीक है, फ्रॉम दी अटैचमेंट, चाहे वो किसी लॉ में लिखा हो चाहे वो हो किसी भी कस्टम में एग्जम्प्टेड हो, तो फिर वो, और साथ ही साथ if there is presence of the fiduciary relation, ठीक है, तो ये सारी कंडीशंस भी हैं section_51 पे, ठीक है। अगला मोड जो है वो है by appointment of the receiver, ठीक है, हमने डिस्कस भी किया है।
अपने प्रीवियस वीडियोस में ऑर्डर 40 में आप हमारी प्ले प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। एनी अदर मोड, जो भी डिक्री को लगे, जो भी कोर्ट को लगे कि हाँ ये डिक्री जो है इस ही तरीके से एग्जीक्यूट होगी सिर्फ, तो उस मोड को भी कोर्ट अडॉप्ट कर सकती है for the execution of the decree. So guys, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो, please like, comment and share, share as well as subscribe my channel. Thank.